दोस्तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि टीवी जगत की खुपसूरा तदकारा जिग्यासा सिंग ना सिर्फ थपकी प्यार की सेजन टू में थपकी का करदानी भाती हुई नजर आई है बलकि इरोने कई सीरियल का हिस्सा बन कर उन्हें सूपर हिट बनाने का काम किया है और य मिली बेवफाई के रहिं में जानते हैं नहीं ना तो इसलिए आज की हमासिस वीडियो में हम आपको इनके दौलब शोहरत से लेकर बॉइफ्रेंट से मिली बेवफाई के बारे में बताने वाले पर इससे पहले आप इस वीडियो को जिग्यासा सिंग के लिए लाइक करना ना भूले जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अदाकारा जिग्यासा सिंग ने थब के प्यार की जैसे कई सूपर हिट सीरियल दिये है और खुद को सफलता के साथवे आसमान पर पहुंचाया है वहीं बता दिये जितने भी शोज में काम करती है पर डे का तक्रीबर सतर से असी हजार रुपे चार्ज करती है जिसके चलते आज ये करीब बाइस करोड की मालकें बन चुकी है और मुंबई के अंधेरी में टूब एचके के फ्लाट में रहती है जो दिखने में काफी बड़ा और खुबसूरत दिखाए देता है जैसा कि आप इन तस्वीरों में साफ साफ देख सकते है इसी के साथ ही बात करें के लाइफ स्टाइल के बारे में तो आपको बता दी अपने लाइफ स्टाइल पर लाकों रुपे का खर्चा करती है जीहां इनके पास ट्रडिशनल से लेकर वेस्टन ड्रस इसका काफी अच्छा कलेक्शन है जिनके कीमत तकरीब अंदस से 20,000 रुपे होती है और ये कोई ऐसे वैसे ब्रैंड नहीं बलकि जीमिचू गुची पराड़ा ब्रैंड के है एक्सपेंसेव अड्रस के साथ इन्हें और शूस का भी काफे जाता शौक है तभी तो इनके पास बर्बरी, हर्मस और जीमिचू जैसे कई ब्रैंड्स के एक्सपेंसिव शूस और हिल्स है इसे के साथ ही बात करते हैं इनके लग्सीरियस लाइफ स्टाइल में चार चाम लगाने वाले कार कलेक्शन के बारे में तो इनके पास BMW और Toyota जैसे लग्सीरियस गाड़िया है ये तो रही इनके दौलत के बात, अब बात करते हैं इनके शोहरत के बारे में तो आपको बता दे आज इनके काफी अच्छी खास पॉपलर्टी है तभी तो इनके इन्स्टाग्राम आईडी पर इनके एक मिलियन फॉलोवर्स है तो दौलत और शोहरत के बात-बात करते हैं बाइफ्रेंट से मिली बेवफाई के बारे में तो आपको बता दे इनके वो बाइफ्रेंट को यौर नहीं बलके अंकित बतला है जिहां अंकित बतला ही है इनके वो बाइफ्रेंट जिन्होंने इनसे बेवफाई की है और दोनों की पहली मुलाकात साल 2015 में आई शो थब की प्यार की सीजन वन में होई थी जिसमें ये दोनों में लीड रोल में आक्टिंग करते हुए नजर आये थे आपको बता दे इसी दोरान इन दोनों की काफी अच्छी बॉर्णिंग भी हो गई थी और इनकी ये ही दोस्ती धीरे-धीरे करके प्यार में तब दिल हो गई थी जिहां ये दोनों एक दूसरे को डेट करने लगे थे और डेट करने के दौरान ये खबरे आने लगी थी कि ये दोनों बहुत ही जल्द एक दूसरे से शादी करने वाले हैं इसी कारण वर्षि दोनों एक दूसरे से शादी नहीं कर रहे हैं जिसके पीछे की वज़ा अंकित के एक्स्ट्रा फेर को बता जाता है जिन्होंने इसी और शक्सियत के लिए जिग्यासा सिंग को छोड़ दिया और दे दी इन्हें प्यार में बेवफाई जिसने जिग्यासा सिंग को काफे दुख पहुंचाया था पर इन्होंने उस दुख से खुद को बाहर निकाला और फिलहा लिए सिंगल ही अपने करियर पर फोकस कर रही है तो दोस्तों आपका जिग्यासा सिंग के दौलत शोहरत और बॉइफ्रेंट से मिली बेवफाई के बारे में क्या कहना है आप हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं साथ ही टीवी जगत से जुड़ी ऐसे ही तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें